इस वीडियो में आज हम देखेंगे प्राकल्पनाओं की सीमाएँ, प्राकल्पनाओं के दोष या प्राकल्पना के अवगुण। इसी पिछले वाले वीडियो में जो हम प्राकल्पना के महत्व की जो बात कर रहे थे, गुणों की बात कर रहे थे, एक अनुसंधानकर्ता के मार्गदर्शक के रूप में बात करते कर, कर रहे थे कि मार्गदर्शन का काम करती हैं, तो वहीं कुछ प्राकल्पनाओं में हमें कमियां भी देखने को मिलती हैं, दोष भी देखने को मिलता है। प्राकल्पनाएं जहाँ तक एक अनुसंधान में मार्गदर्शन की दृष्टि से महत्वपूर्ण होती हैं, वहीं उनके प्रयोग में यदि असावधानी बरती गई या इनका प्रयोग सावधानी से नहीं किया गया तो ये उस अध्ययन कार्य के लिए खतरा भी बन जाती हैं। और ये खतरा अनुसंधान कार्य को बिल्कुल हम कह सकते हैं कि जीरो पर लाके खड़ा कर देता है। तो जहाँ प्राकल्पनाओं का निर्माण या प्राकल्पनाओं में जितने गुण थे, उसमें महत्व था, इसके प्रकार थे, वहाँ यदि अनुसंधानकर्ता ने इनके प्रयोग में सावधानी नहीं बरती, ध्यान नहीं रखा और प्राकल्पनाओं को हम कहें कि अंधविश्वास के रूप में उस पर विश्वास करके तथ्यों का संकलन किया, इकट्ठा किया और उसके आधार पर जब वो निष्कर्ष निकाले तो वो निष्कर्ष है, स्वाभाविक है कि वो सटीक नहीं होंगे, उचित नहीं होंगे, क्योंकि अनुसंधानकर्ता ने अपनी प्राकल्पना को सही साबित करने की दृष्टि से जब वो तथ्यों को इकट्ठा कर लेता है तो वहाँ वास्तविकता या हम कह सकते हैं वस्तुनिष्ठता जो होती है वो समाप्त हो जाती है। और जैसा कि माना जाता है कि वस्तुनिष्ठता किसी भी शोध के लिए या विज्ञान की जो आत्मा होती है वहाँ उसकी आत्मा समाप्त हो जाती है। तो यहाँ कुछ हम प्राकल्पना की सीमाओं को कुछ बिंदुओं के आधार पर यहाँ स्पष्ट करना चाहते हैं। तो पहला बिंदु है यहाँ प्राकल्पना में अनुसंधानकर्ता का अटूट विश्वास। कभी-कभी क्या होता है कि अध्ययनकर्ता प्राकल्पना को अपने अध्ययन का मार्गदर्शन मानकर उसे ही सिद्ध करने के पक्ष में तथ्यों का संकलन कर लेता है।
और ऐसी स्थिति में अध्ययन में जो वस्तुनिष्ठता होनी चाहिए, वैज्ञानिकता होनी चाहिए, वो वैज्ञानिकता समाप्त हो जाती है। क्योंकि वहाँ उसने उसको मार्गदर्शक के रूप में प्रयोग न करके किसके रूप में कर लिया है, अपने उद्देश्य को सिद्ध करने के एक पक्षकार के रूप में स्वीकार कर लिया है। तो जब वो ऐसा स्वीकार करके जब तथ्यों को संकलित करने जाता है तो वो निष्पक्ष तथ्यों का संकलन नहीं कर पाता है, क्योंकि उसके दिमाग में एक ही बात है कि मुझे जो मेरी प्राकल्पना है और इसको मैं सिद्ध करना चाहता हूँ, तो वो उसी के अनुरूप ही तथ्यों को इकट्ठा करता है, जो शोध कार्य के लिए हम कह सकते हैं कि वस्तुनिष्ठ शोध कार्य के लिए निरर्थक साबित होते हैं। इस संदर्भ में यहाँ पीवी यंग ने भी एक जगह कहा था कि एक अनुसंधानकर्ता को अपनी प्राकल्पना की शुद्धता को स्थापित करने के उद्देश्य से अध्ययन का प्रारंभ नहीं करना चाहिए। यानी कहने का तात्पर्य यहाँ पीवी यंग ये कहना चाहती हैं कि अनुसंधानकर्ता जब किसी प्राकल्पना को लेकर जब अध्ययन कार्य शुरू करता है तो वो उसको सही साबित करने का प्रयास नहीं करे उसको। जब उसको सही साबित करने का ही प्रयास वहाँ करेगा तो उससे संबंधित जो तथ्यों को इकट्ठा करेगा वो भी सही नहीं होंगे। तो कहने का मतलब यहाँ ये है कि जब अनुसंधानकर्ता अपनी प्राकल्पना में ही एक अटूट विश्वास पैदा कर लेता है या ए, ए, इतना उसको विश्वास अपनी प्राकल्पना पर करता है तो वो उसके लिए हानिकारक सिद्ध होती है और शोध कार्य वहाँ ज़ीरो हो जाता है। दूसरी हानि या दूसरा दोष, दूसरा अवगुण, प्राकल्पना आधारित तथ्य का संकलन करना। कभी-कभी क्या होता है कि अध्ययनकर्ता प्राकल्पना के आधार पर ही तथ्यों का संकलन करता है। ये भी बात ठीक नहीं है। प्राकल्पनाओं के आधार पर ही तथ्यों का जो संकलन करेगा तो वे तथ्य भी हमारे सटीक निष्कर्ष निकालने में बाधा पैदा करेंगे, क्योंकि उस अध्ययनकर्ता को प्राकल्पना के आधार पर तथ्यों को संकलन नहीं करना है, उसे तो वह वास्तविक तथ्यों के आधार पर अपनी कहें कि प्राकल्पनाओं से संशोधन एवं परिवर्तन करना चाहिए, जिससे तथ्य जो संकलन कर रहा है, इकट्ठे कर रहा है, वह वस्तुनिष्ठ बने रहें, उनमें वस्तुनिष्ठता का गुण बना रहे।
क्योंकि ऐसा वो जब नहीं करेगा तो जो संकलित तथ्य हैं उसके लिए व्यर्थ सिद्ध होंगे। वो वस्तुनिष्ठ निष्कर्ष निकालने में हमेशा नाकामयाब रहेंगे। इस संदर्भ में एक समाजशास्त्री फ्राई का कहना है कि मात्र विशिष्ट प्रश्नों के संदर्भ में ही तथ्यों का संकलन नहीं करना, वरन एक संस्था अथवा परिस्थिति की गवेषणा में प्रश्नों को सदैव सुझाव के रूप में समझना चाहिए। यानी जब अनुसंधानकर्ता अपनी प्राकल्पनाओं पर आधारित तथ्यों का जब इकट्ठा करता है तो वे तथ्य वस्तुनिष्ठ नहीं रह पाते। उसको तो वहाँ निष्पक्ष रहकर तथ्यों को इकट्ठा करना है और उन तथ्यों के आधार पर जब वो निष्कर्ष निकालेगा तो ही वो निष्कर्ष सटीक होंगे, वस्तुनिष्ठ होंगे। और जहाँ प्राकल्पना पर आधारित ही तथ्यों को हमने संकलित कर दिया, वास्तविक तथ्यों को हमने छोड़ दिया, तो वहाँ प्राकल्पना हमारी जो एक मार्गदर्शक के रूप में काम कर रही थी, वो हमको एक हम कह सकें कि मार्ग को भटना, भटकाने का प्रयास के रूप में काम करने लग जाती है। तो ये भी एक इसका दोष है। नंबर तीन, विशिष्ट अभिरुचियों एवं संवेगों का प्रभाव जब अनुसंधानकर्ता पर हावी हो जाता है तो भी प्रकल्पनाएं जो होती हैं अनुसंधानकर्ता के लिए हानिकारक सिद्ध होने लगती हैं। कई बार अनुसंधानकर्ता अपनी किसी विशेष रुचि और कहें कि संवेगों के कारण एक विशेष अध्ययन विषय का चुनाव कर लेता है और उसके प्रति वो पक्षपातपूर्ण रवैया अपनाता है, व्यक्तिनिष्ठ रवैया अपनाने लग जाता है। तो जब उसके द्वारा इस प्रकार का जब अध्ययन किया जाता है तो वो जो अध्ययन है बिल्कुल ही अवैज्ञानिक हो जाता है। तो जहाँ हम कहते हैं कि वस्तुनिष्ठता के लिए एक अनुसंधानकर्ता को अपनी अभिरुचि, अपने संवेग, अपने पूर्वाग्रहों को एक तरफ रख देना चाहिए, लेकिन जब वो उनको साथ लेकर चलता है और हम कहें कि प्राकल्पना में इनका समावेश हो जाता है, अभिरुचियों का, संवेगों का, उसके प्रभावों का, उसकी रुचि अरुचि का, तो वहाँ प्राकल्पना जो है मार्गदर्शक का काम न करके मार्ग भटना, भटकाने का प्रयास कह, कह सकते हैं कि काम करती है। और मार्ग भटना, भटकाने का जब वो काम करती है तो अनुसंधान का जो हम कह सकते हैं एक परिणाम जो होता है वह निरर्थक साबित होता है। तो इस रूप में भी प्राकल्पना अनुसंधानकर्ता को कभी-कभी हानिकारक सिद्ध होती हैं।
और अंतिम बिंदु के रूप में हम यहाँ देखते हैं कि अध्ययनकर्ता या अनुसंधानकर्ता एक अपनी प्राकल्पना को एक प्रतिष्ठा का बिंदु मानने लगे तो भी वो प्राकल्पना अनुसंधान कार्य में बाधा पैदा कर देती है। कई बार अध्ययनकर्ता अपनी प्राकल्पना को ही श्रेष्ठ मान लेता है कि मेरी जो प्राकल्पना है, मैंने जो माना है, मेरी जो मान्यता है, यही सही है। और जहाँ तक है उसके साथ वो अपने मान सम्मान को भी जोड़ लेता है। तो वहाँ एक ऐसी स्थिति निर्मित होती है कि उस स्थिति में वह प्राकल्पना के विपरीत यथार्थ तथ्यों को भी स्वीकार नहीं करना, करता है। और यह स्थिति वैज्ञानिक क्षेत्र तक पहुँचाने में बाधा पैदा करती है। तो हमें या अनुसंधानकर्ता को प्राकल्पना को एक प्रतिष्ठा का बिंदु नहीं बनाना, एक इतनी विश्वसनीय भी नहीं बनाना कि मैं जो मान रहा हूँ वही सही है, मेरा जो मानना था वही ठीक है, मेरी जो प्राकल्पना है वही उचित है। क्योंकि जब हम ऐसा मान लेते हैं तो जब हम तथ्यों को संकलन करने फील्ड में जाते हैं, क्षेत्र में जाते हैं, तो उसके विपरीत तथ्य हमारे जब सामने आते हैं तो हम उनको छोड़ते जाते हैं, उनको हम संकलित नहीं करते, क्योंकि वहाँ अनुसंधानकर्ता ने उस प्राकल्पना को अपना एक प्रतिष्ठा का बिंदु मान रखा है, एक सत्यता का बिंदु मान रखा है, एक सत्यता का प्रतीक मान रखा है। तो जब इस प्रकार से अध्ययनकर्ता का जब आ, हम कहें कि प्रतिष्ठा उससे जोड़ लेता है उस प्राकल्पना से, और उसके प्रतिष्ठा प्रतिष्ठा जोड़ते हुए जब वो तथ्यों को इकट्ठा करता है तो वो केवल उसको सही साबित करने का ही प्रयास करता है। जहाँ उसके विपरीत जब तथ्य उसके सामने आते हैं वो उसको नज़रअंदाज कर देता है। तो जैसे तथ्य भी जो होते हैं वो वस्तुनिष्ठ प्रकार के संकलित नहीं होते हैं, वो भी भेदभावपूर्ण तथ्य संकलित हो जाते हैं, और उन तथ्यों के आधार पर जो जब निष्कर्ष निकालता है तो वो निष्कर्ष जो होता है कभी भी वस्तुनिष्ठ या सही नहीं होता है। तो ये कुछ बिंदुआं हैं, बिंदु हैं जिनके आधार पर जहाँ प्रकल्पनाएं मार्गदर्शक का काम करती थीं, जहाँ महत्व में हमने देखा था, वहीं इन बिंदुओं के आधार पर हम इन प्राकल्पनाओं की कुछ कमियों की भी बात करते हैं, कुछ दोषों की बात करते हैं, कुछ अवगुणों की बात करते हैं कि जब अनुसंधानकर्ता इन बिंदुओं पर जब ध्यान नहीं देता है तो वो अपने जो शोध कार्य को कह सकते हैं कि एक अंधकार की ओर ले जाने का प्रयास करता है। तो ये इसकी सीमाएं। आज इस वीडियो में हम इतना ही, और आगे वाले वीडियो में हम बताएंगे कि एक अच्छी प्राकल्पना के निर्माण में अनुसंधानकर्ता के सामने कौन-कौन सी कठिनाई आती हैं।